Some matches are made in heaven, जैसे कि बारिश और चाय पकोड़े। तो आज बारिश को एंजॉय करने के लिए मैंने बनाए हैं सभी के ऑल टाइम फेवरेट मज़ेदार से आलू के पकोड़े। बहुत क्रिस्पी एंड टेस्टी, फटाफट बनने वाले आलू के पकोड़े। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने लिए हैं चार से पाँच आलू। उन्हें अच्छी तरह से पील ऑफ कर लिया है और उसके बाद इसे अच्छे से वॉश करके ले लिया है। अब इसको हम स्लाइस में कट करेंगे। तो इतना पतला पतला हम कट करेंगे। इसे स्लाइसर की बजाय चाकू से कट करेंगे क्योंकि स्लाइसर से ये बहुत ज़्यादा थिन हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा पतले हो जाते हैं। तो हमें इसकी मोटाई इतनी रखनी है कि ये बहुत ज़्यादा पतले भी ना हो और बहुत ज़्यादा मोटे भी ना हो। तो इसीलिए मैं इसे चाकू से कट करूँगी। अब बनाएंगे बेसन का बैटर। तो इसके लिए मैंने लिया है एक कप बेसन, साथ ही इसमें मैं डालूँगी वन फोर्थ कप कॉर्नफ्लोर। उसके बाद इसमें डालूंगी मैं टू टेबल स्पून के करीब कटा हुआ हरा धनिया, जिसे बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया है। हाफ टी एस पी ज़ीरा और half T S P chilli flakes add करूंगी। साथ ही इसमें डालूंगी half T S P red chilli powder और हाफ टी एस पी हल्दी पाउडर। नमक डालूंगी इसमें स्वाद के अनुसार। स्पाइसेस आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही इसमें वन पिंच डालूंगी मैं बेकिंग सोडा। इससे ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है, बस एक पिंच काफ़ी है। अब इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे और उसके बाद इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका एक अच्छा सा बैटर बनाएंगे। बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं। तो देखिए इस तरह की इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए बैटर की। तो ये बैटर मैंने बनाकर तैयार कर लिया है। इस बैटर को रखेंगे एक साइड और अब एक कढ़ाई में हम तेल गर्म करने के लिए रखेंगे, तलने के लिए। अब यहाँ मैंने आलू का जितना भी पानी था उसे निकाल दिया है और अब एक एक पीस आलू का उठाएंगे और इस तरह से बैटर में डिप करेंगे और अच्छे से चारों तरफ से इसे कोट कर लेंगे और फिर एक एक करके इस पकौड़ों को हम ऑयल में डालते जाएंगे। ऑयल का टेम्परेचर मीडियम गर्म होना चाहिए। बहुत तेज़ गर्म ऑयल में हम पकौड़े नहीं डालेंगे, वरना वो, बाहर से, वरना वो बाहर से जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो मीडियम हॉट ऑयल में पकौड़े डालेंगे और मीडियम टू स्लो फ्लेम पर इसे फ्राई करेंगे। तो एक से दो मिनट के बाद इसे हम फ्लिप कर देंगे और दूसरी साइड से भी इसे फ्राई करेंगे। तो इस तरह से अलट पलट करके हम इसे अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक कि इसका कलर गोल्डन हो जाए और ये थोड़े से क्रिस्पी हो जाएं। तो इस तरह से फ्राई करने के बाद ये देखिए इसमें कितना अच्छा गोल्डन कलर आ चुका है और ये अच्छे से क्रिस्पी फ्राई हो चुके हैं। तो इसे अब हम निकाल लेंगे। बहुत मज़ेदार और क्रिस्पी पकौड़े बनकर तैयार होते हैं। गर्मा गर्म ये चाय के साथ या सॉस के साथ बहुत टेस्टी लगते हैं। इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर ये रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।